हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class 10th की Quadratic इक्वेशन से क्वेश्चन लिया गया है। इसमें हमें जीरोज फाइंड करना है by completing square method. Okay, तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आपसे मैं बता दूं कि मैंने और भी Quadratic इक्वेशन की VIDEOS बना रखी है, आप हमारे playlist पे जाकर के VIDEOS को देख सकते हैं। साथ ही साथ इस video को ध्यान से और अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। video पसंद आएगा तो video को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है find the roots of the equations five x square minus six x minus two is equal to zero by the method of completing the square. अब देखो, completing the square के कई तरीके होते हैं, मतलब फार्मूला तो एक ही होता है, सॉल्व कई तरीके से किया जाता है। मेरे हिसाब से मैं आपको जो इजी तरीका बताऊंगा, completing the square method का एक फार्मूला होता है x plus b upon two a whole square minus b upon two a whole square plus c by a is equal to zero. इस फार्मूले में हम दिए गए इक्वेशन की सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे, हमें roots मिल जाएंगे। अब यहाँ पर a b c क्या होगा, देखो जो हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c is equal to zero, यहां से हमें a b c की वैल्यू मिलेगी। यानी कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो होगा वो a होगा। यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर कितना है, 5, तो ये हमारा हो जाएगा a की वैल्यू। ऐसे बगल में हम राइट कर लेंगे रफ वर्क में। Coefficient of x is equal to b, तो ये है हमारा coefficient of x, b is equal to minus six, और c जो हमारा कांस्टेंट टर्म है, तो यहां से देखो कांस्टेंट टर्म कितना है, माइनस टू, यानी कि c is equal to minus two, यानी ये a होगा जो एक्स स्क्वायर के साथ होगा, जो x के साथ होगा वो b होगा, और जो कांस्टेंट होगा वो c होगा। तो यहां से हम अलग रफ में ऐसे a b c की वैल्यूज को राइट कर लेंगे और फिर इस फार्मूले में ला करके पुट कर देंगे और फिर सॉल्व करेंगे तो हमें roots मिलेंगे। तो आप ये फार्मूला राइट कर लो। देखो सॉल्यूशन लिखेंगे, let us find the roots of equation 5x square minus 6x minus 2 is equal to 0 by completing the square method. Okay, तो मैंने अभी आपको बताया कि completing the square method का फार्मूला होगा x plus b by two a whole square minus b by two a whole square plus c by a is equal to zero. अब यहाँ से ध्यान देना, जो यहाँ पर वेरिएबल होगा, कभी-कभी हर एक इक्वेशन में x नहीं देता, कभी-कभी y दे देता है। अगर y हुआ तो यहाँ पर सब y हो जाएगा, जहां पर x है x होगा तो x होगा, यानी जो लेटर होगा वो फार्मूले में हम रखेंगे। अभी के लिए x है तो x रखेंगे और वैल्यूज पुट कर देंगे। तो देखो b की वैल्यू हमने ऑलरेडी यहाँ पे राइट कर रखा है, तो x plus b is equal to देखो माइनस सिक्स है, तो माइनस सिक्स यहाँ पर माइनस है, उसको हम ब्रैकेट में रखेंगे माइनस सिक्स, ठीक है। और टू इंटू ए की वैल्यू फाइव है। अब यहाँ पर हमने छोटा ब्रैकेट लगा रखा है, इसलिए यहाँ पर करली ब्रैकेट लगा देंगे या बिग ब्रैकेट लगा देंगे, ये स्क्वायर कर देंगे माइनस। यहाँ पर भी देखो जो b की वैल्यू है वो माइनस में आएगा, इसलिए हमने करली ब्रैकेट पहले लगा दिया है, minus six upon two into five square plus c की वैल्यू है माइनस टू, यहाँ भी ब्रैकेट लगा देंगे, ए की वैल्यू है फाइव। इतना हम कर लेंगे। इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। देखो ये जो हमारा पहला ब्रैकेट है इसका स्क्वायर कभी मत करना, ये जो हमारा पहला ब्रैकेट है इसका स्क्वायर कभी मत करना, तो ये ऐसे ही राइट करेंगे। यहाँ पर देखो माइनस साइन है, यहाँ पर प्लस साइन है, माइनस साइन प्लस साइन के साथ मल्टीप्लाई होगा, माइनस साइन बनेगा, means x minus six upon ten whole square, two five जा टेन। यहाँ पर देखो माइनस सिक्स का देखो माइनस सिक्स होगा upon ten whole square plus, अब देखो यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस प्लस मल्टीप्लाई होंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा two by five is equal to zero. ये ऐसे ही रहेगा x minus six by ten. अच्छा इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, देखो टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री बाई फाइव, कितना आ जाएगा थ्री बाई फाइव, और ये होल स्क्वायर। यहाँ पर देखो सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा थर्टी सिक्स, और टेन का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा हंड्रेड, यहाँ पर आ जाएगा माइनस और ये रहेगा टू बाई फाइव। देखो ये कट के छोटा हो सकता है, टू एटीन जा थर्टी सिक्स, टू फिफ्टी जा हंड्रेड, टू नाइन जा एटीन, टू ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, मतलब यहाँ पर कितना आएगा नाइन बाई ट्वेंटी फाइव आएगा। तो मैं इसे मिटा करके नाइन बाई ट्वेंटी फाइव राइट कर देता हूँ। तो यहाँ पर क्या आ गया था नाइन अपान ट्वेंटी फाइव आ गया था, इज इक्वल टू जीरो। अब आप ध्यान रखना आगे इसको सॉल्व करने के लिए इस टर्म और इस टर्म को इज इक्वल टू के उधर भेज देना। तो जैसे मैं यहाँ पर इज इक्वल टू लगा देता हूँ, minus nine by twenty five है, इधर आएगा तो नाइन बाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये माइनस टू बाई फाइव है, इधर आएगा तो प्लस टू बाई फाइव हो जाएगा, और इधर का तो ऐसे ही रहेगा x minus three by five का होल स्क्वायर।
इसको थोड़ा अलग सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि यहाँ सॉल्व करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। देखो nine by twenty five plus two by five, इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होता है, नीचे के डिनोमिनेटर को सेम बनाना होता है। जैसे यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ पर हम अगर फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और उसी फाइव से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा nine upon twenty five plus five two ज़ा टेन अपान ट्वेंटी फाइव। अब देखो ट्वेंटी फाइव इसका ट्वेंटी फाइव इसका सेम सेम है तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव कॉमन हो जाएगा और नाइन प्लस टेन कितना हो जाएगा, नाइनटीन बाई ट्वेंटी फाइव, कितना हो जाएगा नाइनटीन बाई ट्वेंटी फाइव। तो वो हम यहाँ पे राइट कर देंगे नाइनटीन बाई ट्वेंटी फाइव। अब एक चीज और समझो, इधर पावर टू है, जब यहाँ से पावर टू को रिमूव करेंगे तो इधर आ जाएगा स्क्वायर रूट और इधर हो जाएगा x minus three by five. अब जब भी कोई वैल्यू यहाँ पर स्क्वायर रूट में होगी तो ये प्लस माइनस में होगी, किसमें होगी, प्लस माइनस में। तो मैं इसे थोड़ा साफ लिख देता हूं, is equal to plus minus, ठीक है। अब एक चीज और है, इस टर्म को इधर भेजेंगे, ये जो माइनस थ्री बाई फाइव है इसको इधर भेजेंगे तो होगा क्या वो देख लीजिए, x is equal to, जब ये माइनस थ्री बाई फाइव भेजेंगे तो प्लस थ्री बाई फाइव हो जाएगा और ये प्लस माइनस नाइनटीन का तो स्क्वायर रूट हम कर नहीं सकते हैं, लेकिन ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट कितना होता है, फाइव, तो इसको हम राइट कर देंगे स्क्वायर रूट नाइनटीन बाई फाइव। दे ध्यान से देखना, हमने केवल नाइनटीन पर स्क्वायर रूट लगाया है, फाइव पे नहीं लगाया, यानी फाइव स्क्वायर रूट से बाहर हो गया। यहाँ भी फाइव है, यहाँ भी फाइव है, सेम सेम है। एक बार ये प्लस साइन के साथ और एक बार ये माइनस साइन के साथ सॉल्व होगा। तो मैं पहले इसे मिटा देता हूं। जब इसे हम प्लस साइन के साथ लेंगे, x is equal to three by five plus square root nineteen upon five, और अब देखो माइनस साइन के साथ लेंगे three by five minus square root nineteen by five. ध्यान देना, ये प्लस माइनस एक बार प्लस के साथ सॉल्व करेंगे, एक बार माइनस के साथ सॉल्व करेंगे, ये चीजें सेम सेम रहेंगी तो इस बात से कंफ्यूज मत होना। अब जब प्लस साइन के साथ सॉल्व करेंगे तो देखो फाइव कॉमन हो जाएगा, थ्री प्लस स्क्वायर रूट नाइनटीन और three minus square root nineteen by five, तो ये दोनों हमारे x के रूट बनेंगे, three plus square root nineteen by five और three minus square root nineteen by five, ये दोनों roots होंगे इस इक्वेशन के। तो देखो लास्ट में आंसर क्या लिखेंगे, therefore the roots of given equation are 3 plus square root 19 by 5 and 3 minus square root 19 by 5। तो ये हमारे आंसर होंगे इस क्वेश्चंस के। आप चाहो तो video को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस video में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये video आपको जरा भी हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा आपकी क्या क्वेरीज हैं। मैं मिलूंगा अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।